इस इस आलसो वेरी वेरी इंपोर्टन्ट कॉस्षिन कॉस्षिन नमबर टू एग्जरसाइज 2.2 अगर आप कॉस्षिन नमर वन देखोएं उसमें हमारे पास कॉडरिटिक पोलिनमिल जो है वो वहां से दी रखी थी वहां से गिवन थी हमें जीरोज फाइंड करने थे किस में? कॉस्षिन नमर वन में क्या है? वहां से ही दिया है जीरोज सम भी दिया है प्रोड़क्ट भी दिया है हमें फाइंड करने है कॉडरिटिक पोलिनमिल वेरी इंपॉर्टन्ट कॉस्षिन वहां पे आपकी स्क्रीन पे आ रहा है इस स्क्रीन नमर 2 जो है स्क्रीन पे आ रहा है क्या कहा जबत है? फाइंड कांद करने हैं में कांद के पोलिनमिल अगर उसके सम अगर उस सम अप जीरोज इसके बरावर है some of zeros and product of zeros is given restructivity restructivity means بالترطیب جو ترطیب میں दी गई है sum ये है first part जो दूसरा दी है वो product है इसको हम पहले इस तरह से लिखेंगे जो हमारी quadratic formula quadratic polynomial किस form में होती है quadratic polynomial जो हम वो इस form में होती है AXSQ प्लस B x अ- प्लस C यहाँ पर माइनस भी हो सकता है। आप इस तरह भी लिख सकते हैं। यह अगर अगर किसी वापत इन दोरों में क्या फ़रक है कुछ नही कि बस यहाँ माइनस है इस में प्लस है। जो कार्डिरिक पॉलिनमिल है वो इस फार्म में होती है हमें इस फार्म में बनानी है इन सम और प्रोडिक्ट जो दिया है इसको इस फार्म में लाना है इसके लिए मैं बस एक मैसल आपको दिखाऊंगा बस इसके लिए ये एक फार्मॉला याद रिक रिक एक स्केर माइनस इसी तरह एक स्केर माइनस सम आफ जीरो प्लस प्रोडक्ट आफ जीरो यह इसके एक फर्मुला है बस इसके लाव कुछ नहीं है अब इसको शार्ट बें इस तरह दी लग सकते हैं एक स्केर माइनस स इंड़ एक स्क्रकश प्लस पी बस यह अपको याद रखनी है एक इसके यह बे कर यापक स्वनी का है प्लस इसके एक स्सी अवह इसके लाक। x² minus sum क्या दिया है? SUM 1 by 4 इस ता इचंगा 1 by 4 x² इसी ता इचंगा इसकिonne PLUS P P रर्ध क्या है product product क्या है minus 1 PLUS SE product minus 1 इस स्रा प्रेकर नमे इसको इस ता इस निक एचंगा हम x² minus 1 by 4 x बलसे इचंगा मैनस minus 1 अगर आप इस तरह से लेख सकते हैं रखते हैं एक्जाम में अगर इसको और संप्लिफाइ करना चाहते हैं तो इसको क्रास मर्टिप्लिकेशन करेंगे अगर यह रखेंगे यह भी कॉर्रेक्ट है एकस स्केर प्लस बी एकस प्लस सी यह इस फॉर्म में आगया आप यहाँ भी देख सकते हैं अगर मैं इसको इस फॉर्म में लिखू यह भी आईगा això एकस स्केर प्लस बी एकस प्लस सी इस फॉर्म में यह कोरेक्ट है अगर इसको आप और संप्लिफाइ करना चाहते हैं तो पहले 4 को इसके सब multiply करेंगी 4x square minus 1x minus पहले मैंने 4 को इस तरफ multiply किया अब इस 4 को इस side multiply करेंगा minus 4 divide में क्या आएगा 4 अगर मुझे इस 4 को भी खटम करना होगा तो मैं इसको 0 के बराबर कर जोंगा किसको इस equation को 4x square minus 1x x या x वो एक ही बात है x minus 4 equal to 0 यह मैंने लिका बापस जब मैं इन दों का cross multiplication करना इस तरह से करना cross multiplication वो किसके बराबर आएगा जिस चीज़ के मैंने परसु बताया अगर इस तरह से कोई number है 1 इसके divide में हमेशा 1 रहेगा इसी तरह से यहाँ पे है यह 0 है इसके divide में हमेशा 1 आएगा इसको मैं multiply करूंगा 1 से तो यह वाक्स आएगा 4 x square minus x minus 4 is equal to 4 into 0 वो क्या बनेगा 0 तो यह क्या बन गई coordinate equation यह क्या बन गई coordinate equation not the polynomial question number 2 का B part है इसको भी यह जो है यह क्या दिया गया है यह sum है यह क्या है product है इसको क्या बनानी है quadratic polynomial इस form में लाना है इसको मैं अभी आप एक formula बताई 1 square minus s x plus p उसके एक formula जा रखे x square क्या है i सही रखोंगा x square minus s का मतलब sum sum क्या है under root 2 x इस तरह रखोंगा plus plus p p क्या है 1 by 3 अगर आप इसको आईसे ही रखोगे this is also correct अगर आप इसको फिर से simplify करना चाहते है तो आप इसको जाईसे कीजे 3 को यहाँ भी multiply देंगे 3 को यहाँ भी multiply देंगे 3 into x square minus 3 under root 2 3 under root 2 x plus यहाँ क्या बन गया 1 divided by 3 is मैंने अब भी बताया अगर मैं चाहता हूँ कि यह 3 जो है यह खतम हो जाए यह सिर्फ इस form में आ जाए तो मैं क्या करूँगा इसको equality के बराबर करूँगा 3 x square minus 3 under root 2 x plus 1 divided by 3 equal to 0 जब हम इनको cross multiplication करेंगे मैंने क्या कहा जिस चीज के denominator में कुछ नहीं होता है उसके denominator में हमेशा 1 रहता है तो इसके denominator में क्या है 1 इसको वहाँ पे multiply दिए 1 से यह वापस आईगा 3 x square minus 3 under root 2 x plus 1 equal to is 3 into 0 हो गया 0 यह क्या बंगी quadratic equation I hope you are getting this जो हमारा c part है वो इसी तरह है 0 under root 5 यह क्या है यह sum है यह क्या है यह product है 1 square minus s x plus p यह है quadratic equation की जो formula है polynomial की formula 1 square इसी तरह लेकोंगा minus sum sum क्या है 0 into x plus p p क्या है under root 5 तो यह क्या बंगी गा 1 square minus 0 index क्या होए 0 यह खतम हो गया यह वारा पूरा खतम हो गया अपके बंगया under root 5 अब इसका यही आएगा जो बाकी पार्ट से उसको आप जरूर सालो कीजे और comment box में mention कीजे उसके उनके answers और दीजी जाज़त नई वीडियो तक लेकिन इस channel को साथ ही साथ जरूर शेयर कीजे अपने दोस्तों के साथ subscribe कीजे और like कीजे कमेंट box में इसको जरूर आप बताई कैसा लग रहा है आपको और दीजी जाज़त आई वीडियो तक लुबा हाफिस